नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में छह माह में चौदह लाख लोगों के बने Aadhaar card. इंटर में विद्यार्थी ले सकते हैं स्पॉट नामांकन। Bihar का Marcha Chivda को पचहत्तर देशों के लोग चखेंगे स्वाद। Bihar में 22 लाख से ज्यादा छात्रों के कटे नाम। कप्तान रोहित शर्मा ने हार्दिक पांड्या की फिटनेस पर दिया बड़ा अपडेट। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में छह माह में चौदह लाख लोगों के बने Aadhaar card. Unique identification authority of India के द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार बीते छह माह में राज्य के कुल चौदह लाख बिरासी हजार चार सौ इकतालीस लोगों के Aadhaar card बने हैं, जिसमें बाल आधार भी शामिल है। मालूम हो कि राज्य में पिछले वित्तीय वर्ष तक ग्यारह करोड़ सैंतीस लाख तीन हजार आठ सौ अंठावन लोगों को Aadhaar card बनवाया गया था। बता दें कि राज्य के आठ हजार डाकघरों में आधार केंद्र चल रहे हैं, जहां Aadhaar card से संबंधित कार्य करवाए जा रहे हैं। ऐसे में अगर आप भी उन लोगों में हैं जो अपना Aadhaar card बनवाना चाहते हैं या अपडेट कराना चाहते हैं और अपने नजदीकी आधार केंद्र को ढूंढना चाहते हैं, तो इसके लिए UIDAI की पोर्टल पर जाकर अपने राज्य, जिला, शहर और पोस्टल कोड की जानकारी भरकर ढूंढ सकते हैं। इंटर में विद्यार्थी ले सकते हैं स्पॉट नामांकन। वैसे छात्र जिन्होंने अब तक Bihar विद्यालय परीक्षा समिति के Intermediate सत्र 2023-25 में नामांकन नहीं लिया है, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Bihar विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा ऐसे बच्चों के लिए नामांकन लेने के लिए एक और मौका दिया गया है, जिसके तहत अब विद्यार्थी ग्यारहवीं में स्पॉट नामांकन ले सकते हैं। इसके लिए समिति की ओर से दस दिसंबर तक का समय दिया गया है। इसके साथ ही विद्यार्थियों को विद्यालय बदलने का भी विकल्प मिलेगा। इसके लिए विद्यार्थियों को online facilitation system for students यानी कि OFSS की पोर्टल W W W dot O F S S Bihar dot in के माध्यम से नामांकन ले सकते हैं। वहीं OFSS पर अपने आसपास के शिक्षण संस्थानों में उपलब्ध रिक्त सीट की भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। Bihar में 22 लाख से ज्यादा छात्रों के कटे नाम। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा दिए गए निर्देश के अनुसार स्कूलों से बिना किसी जानकारी के लंबे समय तक गायब रहने वाले छात्रों पर बड़ा एक्शन लिया गया है। बता दें कि विभाग के द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार अब तक राज्य में बाईस लाख उनचास हजार दो सौ सोलह छात्रों का नामांकन रद्द हो गया है, जिसमें सबसे ज्यादा छात्र पूर्वी चंपारण के हैं, जहां कुल एक लाख तिरालीस हजार चार सौ अट्ठाईस छात्र शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन बाईस लाख उनचास हजार दो सौ सोलह छात्रों में से कक्षा नौ से बारह तक में कुल छात्रों की संख्या तीन लाख बिरानवे हजार एक सौ तिरालीस है। वहीं कक्षा एक से लेकर आठ तक में कुल छात्रों की संख्या अठारह लाख बावन हजार चार सौ छियानवे है। रेलवे में नौकरी के बदले जमीन घोटाला मामले पर सुनवाई टली। आज रेलवे में नौकरी के बदले जमीन घोटाला मामले पर दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में सुनवाई होनी थी, लेकिन इस सुनवाई को टाल दी गई है। बता दें कि इस मामले पर सुनवाई को उनतीस नवंबर तक टाल दिया गया है। इसके साथ ही कोर्ट की ओर से सभी आरोपियों को अपना पासपोर्ट अदालत में जमा करने का आदेश भी दिया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मामले में सीबीआई के द्वारा चार जुलाई दो हज़ार तेईस को दूसरी चार्जशीट दाखिल की गई थी, जिसमें पहली बार Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi yadav के नाम को भी शामिल कर दिया गया था। मालूम हो कि पिछली सुनवाई में कोर्ट में Lalu yadav के वकील के द्वारा अनुरोध किया गया था कि Lalu yadav, राबड़ी देवी, Tejashwi yadav, मीसा भारती को व्यक्तिगत पेशी से छूट दी जाए, जिसे कोर्ट की ओर से स्वीकार कर लिया गया था। यही वजह थी कि आज की सुनवाई में Lalu yadav के परिवार के सदस्य उपस्थित नहीं थे।
Bihar का Marcha Chivda का पचहत्तर देशों के लोग चखेंगे स्वाद। तीन से पाँच नवंबर तक दिल्ली के प्रगति मैदान में चलने वाले वर्ल्ड फूड सेमिनार में चंपारण के खुशबूदार और स्वादिष्ट Marcha Chivda के निर्माण रामजी प्रसाद का चयन किया गया है। ऐसे में अब रामजी प्रसाद इस सेमिनार में देश दुनिया से आए सैकड़ों लोगों को मरचा धान और उससे तैयार होने वाले सुगंधित Marcha Chivda की खासियत के बारे में जानकारी देंगे। मालूम हो कि इस प्रेजेंटेशन का शुभारंभ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया जाएगा। बता दें कि Marcha Chivda को हाल ही में जीआई टैग की सूची में शामिल किया गया है और इसी के साथ अब Bihar के कुल छह उत्पाद को जीआई टैग की सूची में शामिल कर दिया गया है। इसकी कीमत दो सौ रुपए प्रति किलो तक होती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रामजी प्रसाद के द्वारा तैयार किए गए चिवड़ा को Bihar के कई जिलों सहित उत्तर प्रदेश, बंगाल, उड़ीसा, झारखंड, उत्तराखंड आदि राज्यों में भेजा जाता है। बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा रिजल्ट के कट ऑफ पर सवाल उठाने वाले शिक्षक अभ्यर्थियों को नोटिस। Bihar लोक सेवा आयोग की ओर से उन चार शिक्षक अभ्यर्थियों के खिलाफ नोटिस जारी किया गया है, जिनके द्वारा बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा के कट ऑफ पर सवाल उठाए गए थे। बता दें कि इसकी जानकारी वेबसाइट पर दे दी गई है, जिसमें शिक्षक अभ्यर्थियों के नाम, रोल नंबर और फोटो भी सार्वजनिक कर दिए गए हैं। आपकी आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आयोग की ओर से जिन शिक्षक अभ्यर्थियों को नोटिस जारी किया गया है, उनमें किशोर कुमार, मोहम्मद सरफराज आलम, मामून राशिद और पिंकी कुमारी के नाम शामिल हैं। इनको लेकर आयोग की ओर से कहा गया है कि बिना तथ्य के सत्यापन किए बगैर इनके द्वारा बीपीएससी की छवि धूमिल की गई है। ऐसे में आयोग की ओर से इनसे एक हफ्ते में जवाब मांगा गया है, लेकिन अगर ये निर्धारित समय के अंदर तथ्यों के साथ जवाब नहीं देते हैं तो माना जाएगा कि इनके पास कोई तथ्य नहीं है और फिर इन पर कार्रवाई की जाएगी और उन्हें आगे की परीक्षाओं से वंचित रखा जाएगा। पटना से बेतिया की दूरी अब होगी कम, बनेगा फोर लेन। भारतमाला परियोजना के तहत 1850 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किए जाने वाले बेतिया अरेराज एनएच एक सौ उनतालीस डब्ल्यू फोर लेन के अलाइनमेंट को हरी झंडी दिखा दी गई है। बता दें कि इस फोर लेन की लंबाई इकतालीस दशमलव आठ किलोमीटर होगी। मालूम मालूम हो कि इस फोर लेन के निर्माण होने से Bihar की राजधानी पटना से बेतिया की दूरी कम हो जाएगी और इसके साथ ही चनपटिया, बेतिया, बड़ैया और नौतन प्रखंड के विकास के मार्ग भी प्रशस्त हो जाएंगे। मालूम हो कि इस संदर्भ में जिलाधिकारी दिनेश कुमार राय के द्वारा भाजपा के पूर्व अध्यक्ष व सांसद डॉक्टर संजय जायसवाल, पूर्व उप मुख्यमंत्री रेणु देवी समेत अन्य विधायकों व अधिकारियों के साथ बैठक भी की गई है। बता दें कि पश्चिम चंपारण में इस फोर लेन की कुल लंबाई चौबीस दशमलव छह किलोमीटर होगी। यह फोर लेन अरेराज में जाकर समाप्त होगी। Bihar की बेटी ने चौसठ घंटे में एवरेस्ट बेस कैंप को किया फतेह। एक बार फिर से Bihar की बेटी ने कुछ ऐसा काम कर दिखाया है जिससे राज्य का नाम रोशन हो गया है। दरअसल Bihar के छपरा की रहने वाली साइकिलिस्ट व पर्वतारोही सबिता महतो के द्वारा लुकला से एवरेस्ट बेस कैंप, जिसकी ऊंचाई पाँच हजार तीन सौ चौसठ मीटर है, उसका सफर बारह दिनों के बजाय मात्र चौसठ घंटे यानी कि दो दिन सोलह घंटे में पूरा कर लिया गया है। बता दें कि सबिता महतो ऐसा करने वाली पहली महिला बन गई है। मालूम हो कि आम लोगों को यहाँ तक पहुंचने में बारह दिन का समय लगता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सबिता महतो अट्ठाईस अक्टूबर को सुबह पाँच अट्ठाईस बजे एवरेस्ट बेस कैंप के लिए निकली थी और इस दौरान उन्होंने दूध कोशी नदी के साथ साथ नामचे बाजार, तेंगपोचे, डिंगबोचे, लोबचे होते हुए एवरेस्ट बेस कैंप तक पहुंची।
बीडीओ के घर निगरानी की रेड, बरामद हुआ एक किलो सोना। Bihar सरकार इन दिनों लगातार भ्रष्टाचार की शिकायत मिलने पर एक्शन ले रही है। इसी कड़ी में अब पटना से पहुंची निगरानी विभाग के द्वारा सारण जिले के तरैया प्रखंड के बीडीओ कृष्ण कुमार सिंह के खिलाफ आय से पचासी फीसदी अधिक संपत्ति अर्जित करने के मामले पर उनके ठिकानों पर छापेमारी की गई है। बता दें कि बीडीओ के खिलाफ तीस अक्टूबर को मामला दर्ज किया गया था, जिसके बाद विभाग के द्वारा बीडीओ के सारण और वैशाली जिले में स्थित त्रिया प्रखंड कार्यालय, मढ़ौरा स्थित घर और हाजीपुर के वीर कुंवर सिंह कॉलोनी स्थित ससुराल में छापेमारी करते हुए एक किलोग्राम सोने के गहने और कई महत्वपूर्ण दस्तावेज बरामद किए गए हैं। कूड़ा जलाया तो पाँच से पच्चीस हजार तक जुर्माना। Bihar की राजधानी पटना में वायु प्रदूषण पर नियंत्रण किया जा सके, इसके लिए अब कूड़ा कचरा जलाने वाले लोगों को पाँच हजार से पच्चीस हजार रुपए तक जुर्माना चुकाने होंगे। बता दें कि अगर नगर निगम, नगर परिषद, सरकारी, गैर सरकारी और निजी संस्थान से निकलने वाले कूड़े को जमा कर जलाया जाता है तो उसके लिए पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना चुकाना होगा। वहीं अगर कोई व्यक्ति कचरा और कूड़ा जलाते हुए पकड़ा जाता है तो उसे पाँच हजार रुपए जुर्माने के रूप में देने होंगे। बता दें कि जुर्माना पटना नगर निगम, जिला प्रशासन और प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ले सकता है। मालूम हो कि इससे पहले पुआल जलाने पर भी रोक लगाई गई है। ऐसे में अगर कोई किसान पुआल जलाते पकड़े जाते हैं तो उनसे सरकार की ओर से धान की खरीदारी नहीं की जाएगी। शिक्षक बहाली में क्रेडिट लेने पर आई Tejashwi yadav की प्रतिक्रिया। इन दिनों Bihar की राजनीति शिक्षक नियुक्ति की बहाली को लेकर गरमाई हुई है। बता दें कि इस बहाली को लेकर क्रेडिट लेने को लेकर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। वहीं अब इस पर Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi yadav के द्वारा जापान से दिल्ली लौटने के बाद अपनी पहली प्रतिक्रिया दी गई है। दरअसल जब मीडिया के द्वारा Tejashwi yadav से पूछा गया कि शिक्षक नियुक्ति को लेकर आरजेडी जेडीयू के बीच क्रेडिट लेने की होड़ लगी है, इस पर Tejashwi yadav के द्वारा जवाब देते हुए कहा गया कि कौन सा क्रेडिट, क्रेडिट का कोई मतलब नहीं है, हम लोगों की सरकार को नौकरी देनी थी वो दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि क्रेडिट लेकर क्या फायदा है, सब लोग इस बात को देख रहे हैं कि हम महागठबंधन की सरकार है और सब लोग मिलकर नीतीश कुमार के नेतृत्व में काम कर रहे हैं। विवादों से मतलब नहीं है, कुछ ना कुछ विवाद करते रहेंगे, किसकी तस्वीर नहीं है उसकी तस्वीर नहीं है, हम खड़े हैं ना, मंच पर रहेंगे। सीएम नीतीश ने सीपीआई की रैली में दिया बड़ा बयान। आज यानी कि गुरुवार को Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा पटना के मिलर हाई स्कूल के मैदान में आयोजित सीपीआई के भाजपा हटाओ देश बचाओ रैली में सभी को संबोधित करते हुए कांग्रेस को लेकर अपना एक बड़ा बयान दिया गया। उन्होंने कहा कि अभी पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव चल रहा है और अभी कांग्रेस उसी चुनाव में इंटरेस्टेड है। कांग्रेस को फिलहाल इंडिया गठबंधन में ज्यादा इंटरेस्ट नहीं है। ऐसे में चुनाव खत्म होने के बाद फिर से सभी को बुलाया जाएगा। इसके साथ ही सीएम नीतीश के द्वारा केंद्र सरकार पर हमला बोलते हुए कहा गया कि केंद्र सरकार में जो लोग हैं उन्हें आजादी से कोई लेना देना नहीं है। ये लोग राष्ट्रपिता बापू को भुलवाना चाहते हैं। यही कारण है कि हमने सभी विपक्षी दलों को एकजुट होने का आह्वान किया है। जेडीयू का महंगाई को लेकर मोदी सरकार पर हमला। इन दिनों प्याज की बढ़ती कीमतें लोगों के जेब पर ज्यादा असर डाल रही है। वहीं अब इस पर बढ़ती महंगाई को लेकर Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर केंद्र सरकार पर हमला बोला गया है। दरअसल दरअसल जेडीयू की ओर से एक्स पर एक वीडियो शेयर किया गया और लिखा गया है कि दिल उतना नहीं रोया तन्हाई में जितना रो रहा है मोदी जी की महंगाई में। वहीं शेयर किए गए इस वीडियो में कहा गया है कि विराट कोहली और रोहित शर्मा पिछले दिनों शतक बनाने से चूक गए हो, लेकिन मोदी जी के राज में प्याज सेंचुरी बनाने के करीब पहुंच गया है। कीमतों के मामले में प्याज लगातार धुआंधार पारी खेल रहा है। मोदी जी की महंगाई डायन सब कुछ खाई जा रही है।
कप्तान रोहित शर्मा ने हार्दिक पांड्या की फिटनेस पर दिया बड़ा बयान। भारतीय टीम के खिलाड़ी हार्दिक पांड्या बांग्लादेश के खिलाफ खेले गए मैच में चोटिल हो गए थे। ऐसे में अब वो किसी भी मुकाबले में भाग नहीं ले पा रहे हैं। वहीं अब हार्दिक पांड्या के फिटनेस पर कप्तान रोहित शर्मा के द्वारा अपडेट देते हुए कहा गया है कि काफी पॉजिटिव डेवलपमेंट है। मैं इसको रिहैब नहीं कहूंगा, लेकिन हार्दिक और एनसीए ने जो भी प्रक्रिया फॉलो की है उसके नतीजे काफी पॉजिटिव आए हैं। हार्दिक अगले मैच के लिए उपलब्ध नहीं होंगे। हार्दिक इंजरी ऐसी है जिसको हमें हर दिन मॉनिटर करना पड़ता है। उन्होंने कहा कि उनकी रिकवरी कितने प्रतिशत हुई है यह देखना पड़ता है। हमको उनके बैटिंग और बॉलिंग के लोड को मॉनिटर करना पड़ेगा। हम वर्ल्ड कप की बात कर रहे हैं जहां हर तीसरे या चौथे दिन मैच खेलना होता है। हो सकता है जैसा उनका चल रहा है हम उनको जल्द से जल्द खेलते हुए देखेंगे। बता दें कि आज भारत और श्रीलंका के बीच विश्व कप 2023 का तैंतीसवां मुकाबला खेला जा रहा है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी गुरुवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात आठ रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार पाँच रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव शून्य आठ रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव आठ शून्य रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहाँ पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा रिजल्ट के कट ऑफ पर सवाल उठाने वाले कितने शिक्षक अभ्यर्थियों को नोटिस जारी किया गया है? ऑप्शन ए चार, ऑप्शन बी पांच, ऑप्शन सी आठ, ऑप्शन डी छह। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए चार। अगला सवाल, निर्माण किए जाने वाले बेतिया अरेराज एनएच एक सौ उनतालीस डब्ल्यू फोर लेन की लंबाई कितनी है? ऑप्शन ए बयालीस दशमलव एक शून्य किलोमीटर, ऑप्शन बी इकतीस दशमलव आठ किलोमीटर, ऑप्शन सी चौबीस दशमलव छह किलोमीटर, ऑप्शन डी इकतालीस दशमलव आठ किलोमीटर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी इकतालीस दशमलव आठ किलोमीटर। अगला सवाल, नगर निगम, नगर परिषद, सरकारी, गैर सरकारी और निजी संस्थान से निकलने वाले कूड़े को जमा कर जलाए जाने पर कितना जुर्माना वसूला जाएगा? ऑप्शन ए पाँच हजार रुपए, ऑप्शन बी दस हजार रुपए, ऑप्शन सी पच्चीस हजार रुपए, ऑप्शन डी बीस हजार रुपए। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पच्चीस हजार रुपए। अगला सवाल, बीएसईबी के Intermediate सत्र 2023-25 में स्पॉट नामांकन लेने के लिए अंतिम तारीख क्या है? ऑप्शन ए दस दिसंबर 2023, ऑप्शन बी दस नवंबर 2023, ऑप्शन सी पच्चीस नवंबर 2023, ऑप्शन डी बीस नवंबर 2023। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए दस दिसंबर 2023। अगला सवाल, चौसठ घंटे में एवरेस्ट बेस कैंप को फतह करने वाली पहली महिला का नाम क्या है? Option A Lakshmi Jha, option B Anshu Jamsenpa, option C Savita Mahato, option D Sangeeta Sindhi Bahal.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सविता महतो। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारी कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है धीरज कुमार, गुड़िया कुमारी मौर्य, नुनू गोलू कुमार, रंजीत मिश्रा, उमेश सिसदेव, मनीष पाल, पूनम शर्मा, मुकेश कुमार, भविष्य कुमार, राजू यादव, अभिषेक कुमार, संजीव कुमार, आंसू कुमारी, सचिन पासवान, अमित कुमार, अंशु कुमारी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आज भारत और श्रीलंका के बीच खेले जा रहे मैच में आपके अनुसार किस टीम के जीतने की प्रबल संभावना है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।